क्या आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलियाई राज्य न्यू साउथ वेल्स टूरिस्ट्स और International Students को जितनी जल्दी हो सके वापस लाना चाहते हैं? न्यू साउथ वेल्स के प्रीमियर डोमिनिक पेराटेट ने पिछले हफ्ते घोषणा की थी कि पूरी तरह से टीकाकरण वाले यात्री एक नवंबर से राज्य में आ सकते हैं, लेकिन Australian prime minister Scott Morrison ने बाद में स्पष्ट किया कि वे अभी तक केवल नागरिकों और उनके परिवार के सदस्यों को पहले प्रवेश देंगे, अभी वे अपनी सीमाओं को सभी के लिए नहीं खोल रहे हैं। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की ओर से हमारे इमिग्रेशन इन्फॉर्मेशन और news channel A to Z immigration updates में आपका हार्दिक स्वागत है। स्काई न्यूज़ ऑस्ट्रेलिया के साथ एक इंटरव्यू में टूरिज्म और ट्रांसपोर्ट फोरम सीईओ माजी ऑजमन ने कहा कि ऑस्ट्रेलिया को अंतर्राष्ट्रीय छात्रों की वापसी प्रकाश की गति से करनी होगी, यह कहते हुए कि वे न केवल यूनिवर्सिटी सेक्टर का समर्थन करते हैं बल्कि हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म इंडस्ट्रीज के अंदर एक इंपॉर्टेंट स्किल बेस भी हैं। अलग से द सिडनी मॉर्निंग हेरल्ड ने बताया कि न्यू साउथ वेल्स के मंत्री अपने फेडरल काउंटरपार्ट्स पर दबाव डाल रहे हैं कि वे राज्य को International Students और टूरिस्ट्स के लिए खोलने की इजाज़त दें, क्योंकि राज्य ने शनिवार को अपने मच एंटिसिपेटेड 80 प्रतिशत डबल डोज टीकाकरण लक्ष्य को पा लिया है। इस बीच न्यू साउथ वेल्स के ट्रेजरर मैट कीन को यह कहते हुए उद्धृत किया गया था कि वो चाहते हैं कि International Students और टूरिस्ट्स जल्द से जल्द राज्य में वापस आएं, क्योंकि फेडरल सरकार ने ऐसा होने से रोकने के लिए बीच बचाव किया। स्पष्ट रूप से प्रायोरिटी को ठीक करने के लिए कॉमनवेल्थ के साथ काम करने की ज़रूरत है, जो कि ठीक वैसा ही है जैसा वे करेंगे। अभी के लिए न्यू साउथ वेल्स पायलट योजना दिसंबर में लगभग 500 अंतर्राष्ट्रीय छात्रों को राज्य में लौटने की अनुमति देगी, लेकिन राज्य को गिनती और ज़्यादा करने की उम्मीद है। कीन ने कहा कि पूरी तरह से वैक्सीनेटेड ट्रैवलर्स के लिए स्क्रैपिंग क्वारंटीन यह सुनिश्चित करने के बारे में है कि विदेशों में फंसे सभी ऑस्ट्रेलियाई घर आ सकें, साथ ही उनकी इकोनॉमी को पंप करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय छात्रों और टूरिस्ट्स के लिए सीमाएं खोल सकें। उन्होंने इस बात का कोई संकेत नहीं दिया कि पूरी तरह से वैक्सीनेटेड International Students और टूरिस्ट्स को न्यू साउथ वेल्स में प्रवेश करने की इजाज़त कब दी जाएगी, क्योंकि यह कॉमनवेल्थ द्वारा निर्धारित किया जाएगा, क्योंकि यह वीज़ा जारी करने को कंट्रोल करता है। फाइनेंशियल रिव्यू ने अलग से बताया कि International Education Association of Australia IA नौकरियों, डाइवर्सिटी और स्किल्ड लेबर के फ्लो के साथ अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा के बड़ी कम्युनिटी के फायदों के बारे में जनता को मनाने के लिए हफ्तों के अंदर एक अभियान शुरू करेगा। वे कहते हैं कि हॉवर्ड सरकार के तहत शुरू की गई नीतियों के समान विश्वविद्यालय शिक्षा मंत्री एला टुडगे और इमिग्रेशन मिनिस्टर एलेक्स हॉक को स्टूडेंट वीज़ा सिस्टम में सुधार करने के लिए स्किल्ड जॉब्स और परमानेंट रेजिडेंसी के साथ शिक्षा को सीधे जोड़ने के लिए इंस्पायर कर रहे हैं।
हनीवुड के अनुसार आईएए ने टुडगे और हॉक को एक पॉलिसी पेपर प्रदान किया था, जिसमें प्रपोज किया गया था कि कोई भी अंतर्राष्ट्रीय छात्र जो स्किल्स शॉर्टेज वाले एरियाज में एक एडिशनल प्रोफेशनल ईयर लेता है, उसे परमानेंट रेजिडेंसी के लिए माइग्रेशन पॉइंट से दोगुना दिया जाना चाहिए। सरकार को एक अलग पिच में ऑस्ट्रेलियन टेक्नोलॉजी नेटवर्क ने स्टूडेंट वीज़ास को नौकरियों से जोड़ने का प्रस्ताव दिया। हमें उम्मीद है कि हिंदी भाषा में इमिग्रेशन से जुड़ी ज़रूरी और सही जानकारी पहुंचाने की हमारी कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट में अपने सजेशंस और फीडबैक्स ज़रूर दें और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। एक और वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अगर आपको किसी और मदद की ज़रूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी चीज़ में पूछताछ करना चाहते हैं, तो आप हमारी रजिस्टर्ड माइग्रेशन कंसल्टेंट्स की टीम के साथ एक एक्सपर्ट काउंसलिंग सेशन बुक कर सकते हैं।